नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी यूट्यूब चैनल medicine friend में। आज हम बात करने वाले हैं Pantop DSR capsules के बारे में और जानेंगे इसके फ़ायदे, नुकसान और इसको इस्तेमाल करने का तरीका। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूँ। तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू पहुंच जाए। चलिए देर ना करें, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ये दवा डॉक्टर की सलाह के अनुसार डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन पे लेनी चाहिए। बात करें दोस्तों Pantop DSR टैबलेट के यूजेस के बारे में, तो पेंटाप्रोजल डीएसआर का मतलब है domperidone sustain release. Sustain release capsules बहुत जल्दी रिलीज करती है जब गैस एसिडिटी की कंडीशन में कोई और दवाई असर नहीं कर रही है या फिर कम असर कर रही है, आपका गैस ख़त्म नहीं हो रहा है, दर्द पेट का सही नहीं हो रहा है, तो उस कंडीशन में ये Pantop DSR बहुत ही अच्छा काम करता है। और ये किसी भी कंपनी के प्रोडक्ट यानी गैस से रिलेटेड टैबलेट से बहुत ही अच्छा असर करता है। दोस्तों Pantop DSR करता क्या है, जब हमारे स्टोमच में अधिक एसिड का सिक्रेशन होता है और पाचन ठीक प्रकार से नहीं हो पाता, गैस की मात्रा अधिक होने की वजह से वो ऊपर या नीचे पूरे स्टोमच से निकलकर ये जो है ग्रासनल है वहाँ तक पहुँच जाता है और बहुत ही जलन पैदा करता है, तकलीफ पैदा करता है। तो उस कंडीशन में ये Pantop DSR capsules लेने से एकदम से तुरंत राहत मिलता है। इसके अलावा आइसोफर्गटिस पेप्टिक्स अल्सर में भी यूज़ किया जाता है। जब पेट में अल्सर होता है या और किसी भी प्रकार का पेट से संबंधित कोई भी बीमारी है उसके लिए दवाई चल रही है और डॉक्टर दवाई दे रहा है, उसके साथ में आपको ये पेंटाप्रोजल देते हैं और ऐसे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, उस बीमारी को सही होने में मदद मिलता है। आइए दोस्तों पहले जानते हैं Pantop DSR capsules कौन सी कंपनी की बनाई हुई प्रोडक्ट है और इसकी प्राइस क्या है और इसके अंदर कौन-कौन से कंपोजिशन का इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों Pantop DSR capsules को Aristo pharmaceuticals private limited manufacture करती है। बात करें इसके प्राइस के बारे में, इसकी प्राइस है एक सौ चालीस रुपये में आपको किसी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी और ये टेन कैप्सूल्स के स्ट्रिप में आता है। बात करें दोस्तों इसके कंपोजिशन के बारे में, जो कंपनी ने इसमें ऐड किया है वो है पेंटाप्रोजल प्रोजल फोर्टी एम जी, डोमिप्रेडोन थर्टी एम जी, जो मिल के बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट बन जाती है। बात करें दोस्तों इसके डोजेस के बारे में तो इस टैबलेट को खाली पेट लेना चाहिए, सुबह या शाम किसी भी टाइम। खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद इस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इस टैबलेट गैस से रिलेटेड है। अगर आप इसे खाना खाने के बाद लेंगे तो आपके शरीर के लिए नुकसानदायक होगा। बात करें दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, अगर आप इस टैबलेट का सेवन कर रहे हैं, करने के बाद चक्कर आना, मुंह सूख जाना, मुंह में थूक आता है, बार-बार कमज़ोरी का महसूस हो रहा है, अगर ऐसी कोई सिम्टम्स अगर दिखाई दे तो तुरंत आप इस कैप्सूल्स का सेवन बंद कर दे और अपने डॉक्टर से संपर्क करें। ये था दोस्तों Pantop DSR capsules के बारे में एक छोटी सी जानकारी। अगर आपको इस रिलेटेड और भी कोई सवाल पूछना हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर ले, साथ में बेल आइकन को दबा ले ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे और दवाई के बारे में जानकारी मिलता रहे। Thank you so much for watching.